हेलो गाइज मैं हूँ स्पाइकी पुझा और आप देख रहे हैं अर्थपरकाश टीवी बॉलिवूड एक्ट्रेस मलाइका रोड़ा भले इंडरस्ट्री में फिलाल दूर हो सिल्वर स्किन पर नजर ना रही हो बाउजित इसके शायब एक एक मातर ऐसी एक्ट्रेस है जो हर दिन सुर्खियों में रहती है और उनकी तस्वीरे भी आए दिन इंटरनेट पर वाइलर होती रहती है इसकी वज़ाए उनकी फिटनेस रूटीन जी हाँ, मलाइका पूरी तरह से हेल्थ कॉंशिस है और हर दिन विदाउट फेल जिन जाती है और एक्सरसाइज वर्काउट के साथ सत योग की भी बहुत बड़ी फैन है इसमें कोई शेक नहीं कि फिटनेस आइकन है मलाइक करोड़ा 46 के उमर में भी ऐसी ऐसी एक्सरसाइज और योगासन करती है यह कोई भी दांतों तले उंगलियां दबा ले योग के सबसे मुश्किल आसनों में से हैं शीर्स आसन या हेडस्टेंड जिसमें आपके सिर और गर्दन पर ही पूरे शरीर का भार होता है वैसे तो इस तरह के आसन को करने के लिए बहुत प्रेक्टिस की जुरत होती है लेकिन मलाइका को देख कर कह सकते हैं कि उनमें इनोंने महारत हासिल कर रखी है मलाइका बताती है कि शीर्शन आपकी स्किन के लिए फायदे मन्द है कुछ लोग जहां हर दिन एक जैसा काम करके ठक जाते हैं और उससे थोड़ा ब्रेक लेना चाहते हैं वहीं मलाइका के लिए फिटनेस, योग हवा और सांस की तरह है जिससे वे कभी ब्रेक नहीं लेती अपने इंस्टागरम पर मलाइका ने कोपतासन या पीजन पोस की तस्वीरे शेयर करते वे यही बात लिखी और अपने फैंस और फॉलोवर्स को भी यह बताया कि इस योगासन को करने का पूरा तरीका क्या है इस आसन को करने से कमरदर्द, हाई ब्लड प्लेशर, लो ब्लड प्लेशर की समस्या भी दूर होती है हेडस्टेंड में जहां आपके पूरे शरील का भार आपके सिर और गर्दन पर होता है वही हेडस्टेंड में आपके दोनों हाथ और बाजूँऊ पर आपके सरीर का भार होता है इस हेडस्टेंड में मलाइका ने एरियन योग को भी एड़ किया है और इसे बहतरीन तरीके से करती नजर आ रही है हेडस्टेंड के फायदों के बार में बात करें तो इस योगासन से पेट, कंदा, हाथ और कलाई स्ट्रेच होती है जिससे इसमें मुझभूती आती है शरीर में बलड फ्लो बढ़ता है और दिमाग को फोकस करने में मदद मिलती है योग का एक और मुश्किल आसन है उस्ट्रासन जिसे कैमल पोस भी कहा जाता है और उसे भी बहतरी तरीके से करती नजर आ रही है मलाईका अरोडा इस आसन में पीछे की और जुकने से हरद्य चकर खुलता है इस आसन से शरीर में लचीरापन आता है शरीर को ताकत मिलती है, पेट की चर्वी कम होती है और वजन घटने में भी मदद मिलती है मलाईका के इस योगासन पर नजर डालें तो आप देखेंगे कि मलाईका जमीन पर लेटकर समाने रूप से धरुरासन नहीं कर रही बलकि उन्होंने इसमें एक ट्विस्ट एड़ है वे कुर्सी पर धरूरासन कर रही है और उन्होंने अपने पैरों को कुर्सी के पीट पे फसा रखा है इसके लिए भी बहुत प्रेक्टिस और फोकस की जुरत होती है धरूरासन के फायदों के बार में बात करें तो इस आसन को करने से मोटापा दूर होता है कमर दर्द में अराम मिलता है कब्स थायराइट और अस्थमा के दिक्कत भी दूर होती है दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले